आज इस टॉपिक में मैं आपसे डीटेल्स शेयर करूँगी वो है डीएचे का फेज नाइन टाउं तरह से इस फेज में भी इनके पास डिफरेंट कमर्शल हैं, मस्जीद हैं, आपके पार्क्स हैं, डिफरेंट फाइफ मर्ला के 55 लैक्स से मैक्सिमम 90 लैक्स में हैं टाइटनियम ग्रूप असलाम लीएच अजिए अपको पता है तैटनियम के फेलट फार्म से मैं आपके साथ डिफरेंट टॉपिक पे अपडेट शेयर करती रहती हैं आज एस टॉपिक में आपसे डिटेल शेयर करूँगी वह है डिउचे य फेज-9 टाउन से इसकी सब्सustिक करोंगी इसकी सब्सकरी के बारे में मीनम डेक्सिमम रेट के बारे में अपडेट करूँग आपको सबसे पहले इसकी location आपको बता दू तो यह इसकी जो main interest है वो बेदिया रोड से phase 6 से road एंटर होती है जो के A और B ब्लॉक में अटर हो रही है और उसके इलावा असकरी 11 से एक road एंटर होती है जो के C और D ब्लॉक में एंटर हो दिया और उसके इलावा चोहां चोक से भी इसके प्रोच है अब इसके कैटिकिजिस अगर आपको बता दूँ इसमें 5 मर्ला, 8 मर्ला, 10 मर्ला के फ्लॉट्स की कैटिकिजिस है जिसमें मैक्सिम्म रीट्स के 5 मर्ला के 55 ъ-마 C 90 Lello में है और इसी तरह से 8 मर्ला में मिनीमम 1 crore – 1,30 vainly और इसके इलावा 10 मर्ला के जो रीट्स हैं वो आपके पास 1そ 40 L phrases , Max 1 rear 60 Lags में और जैसा कि आपको DHE की development के बारे में पता है, इसी तरह से इस फेस में इनके पास different commercial है, मस्जिद है, आपके parks है, different schools वगारा जो भी है, आपको approaches अची है, और अगर आप यहां पे residential point of view के लिए देख रहे हैं तो आप जो future में यहां पे profit भी gain करेंगे, मजीद DHE के बारे में जाने के लिए या पाकिस्तान में किसी भी किसम की society के बारे में जाने के लिए, आप मेरे इस DHE के number पे मुझसे contact कर सकते हैं, बहुत सा खिया लगिएगा, अलाहाफिस, टेक के हैं।